Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे last 3 मंथ का, October मंथ से लेकर December 2020 तक के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs हैं उन सब के बारे में यहाँ पे डील करेंगे, जो कि एज ऑलवेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आप सबके लिए अवेलेबल होंगे। और अगर आपको इसका pdf चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग वहाँ से जाके इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में अगर हम बात करें जो कि इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड है, इसमें बेसिकली जो अभी फाइनेंशियल ईयर चल रही है 2020-21 की, इस फाइनेंशियल ईयर का जो सेकंड क्वार्टर है जो कि जुलाई मंथ से सितंबर के बीच का पीरियड था, उसमें इंडियन इकोनॉमी जो है उसमें कितने परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन या गिरावट हुई है। तो अभी रिसेंटली बेसिकली 27 नवंबर 2020 को जो इंडियन गवर्नमेंट है उसके द्वारा डाटा रिलीज़ किया गया और उसमें ये पता चला कि जो 2020-21 की जो सेकंड क्वार्टर है, जो कि जुलाई से सितंबर का बीच का पीरियड है, उसमें इंडियन इकोनॉमी में जो कॉन्ट्रैक्शन, जो गिरावट हुई है वो 7.5% की हुई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें बेसिकली एक अवार्ड के बारे में पूछा गया है जिसका नाम है UN global climate action award जो है 2020 का, वो किसको दिया गया है। तो ये बेसिकली GHE, जिसको कि ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन बोलते हैं, उसको ये यूनाइटेड नेशंस का जो कि काफ़ी प्रेस्टिजियस अवार्ड है UN global climate action award 2020 दिया गया है। उसके जो भी एफर्ट्स उसके द्वारा किए गए थे क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए, उन सब के लिए अवार्ड दिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली एक नेवल एक्सरसाइज जिसका नाम है कैरेट, उसके बारे में पूछा गया है, जो कि 4 नवंबर 2020 को एक्सरसाइज ये हुई थी। तो इसमें दो कंट्रीज़ की नेवीज़ के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया था। तो किन दो कंट्रीज़ की नेवीज़ के द्वारा इसमें पार्टिसिपेशन किया गया था उनके बारे में बेसिकली पूछा गया है। तो 4 नवंबर 2020 को जब ये एक्सरसाइज हुई तो इसमें दो कंट्रीज़ बांग्लादेश और यूएसए की जो नेवीज़ है उन सब के द्वारा पार्टिसिपेशन यहाँ पे किया गया था और इन दोनों के द्वारा ही इसको जॉइंटली अभी लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली बैका अग्रीमेंट, जिसको, जिसकी फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो वो है basic exchange and cooperation agreement for geospatial cooperation. ये बेसिकली इंडिया के द्वारा एक कंट्री के साथ में October मंथ में 27 October 2020 को जब इन दोनों कंट्रीज की 2+2 की जो मिनिस्टर डायलॉग की जो थर्ड राउंड हुआ था उसमें ये एग्रीमेंट साइन किया गया था। तो यहाँ पे किस कंट्री के साथ में ये एग्रीमेंट साइन किया गया था ये पूछा गया है। तो बेसिकली यूएसए की जो गवर्नमेंट थी उसके साथ में इंडिया के द्वारा ये एग्रीमेंट साइन किया गया था 27 October 2020 को, जो 2+2 की मिनिस्टर डायलॉग की जो मीटिंग हुई थी उसमें ये साइन किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली टी आर ए आई, जिसकी फुल फॉर्म है telecom regulatory authority of India जो है उसके नए चेयरपर्सन के रूप में या चेयरमैन के रूप में किन को अपॉइंट किया गया है। तो एक कमेटी है जिसका नाम है appointments committee of the cabinet, उसके द्वारा सितंबर मंथ में 28 सितंबर 2020 को एक सीनियर आईएएस ऑफिसर है जिनका नाम है पी डी वाघेला, उनको basically telecom regulatory authority of India या टी आर ए आई के नए चेयरमैन के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि एक ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। यहाँ पे बेसिकली ये पूछा गया है कि जो I L O है, जिसको कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन या फिर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन बोला जाता है, उसकी जो गवर्निंग बॉडी है उसकी चेयरमैनशिप के लिए 35 साल के गैप के पीरियड के बाद में किस कंट्री के द्वारा उसकी चेयरमैनशिप ली गई है या चेयरमैनशिप पे टेक ओवर किया गया है। तो 35 साल के गैप के बाद जो I L O की गवर्निंग बॉडी की चेयरमैनशिप है वो इंडिया के द्वारा टेक ओवर की गई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे अरब कंट्रीज से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। इसमें बेसिकली ये पूछा गया है कि कौन सी कंट्री जो है अरब नेशंस की, कौन सी कंट्री जो थर्ड कंट्री बनी है जिसके द्वारा इसराइल के साथ में जो उसके रिलेशंस हैं उन सबको नॉर्मलाइज कराया गया है। तो यहाँ पे इससे पहले दो कंट्रीज़ के द्वारा कराया जा चुका है, जैसे कि बहरीन और यूएई, यूएई मतलब यूनाइटेड अरब अमीरात। उनके बाद थर्ड नंबर पे जो कंट्री है वो है सूडान। तो सूडान और इसराइल के द्वारा भी रिसेंटली यहाँ पे जो उनके रिलेशंस थे उन सबको नॉर्मलाइज कराया गया। ये बेसिकली जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, उनकी हेल्प से ही ये डील जो है ब्रोकर्ड हुई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली एक स्पाइस यानी कि एक मसाले की खेती के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। जो स्पाइस है उसका कल्टीवेशन इंडिया के द्वारा फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया गया है। तो यहाँ पे किस स्पाइस के बारे में बात की जा रही है? तो हींग जो है उसकी जो फर्स्ट सीडलिंग है वो बेसिकली हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश की जो लाहौल वैली है वहाँ पे एक गांव है जिसका नाम है क्वारिंग विलेज, वहाँ पे इसकी जो फर्स्ट सीड जो है उसको प्लांट किया गया है। ये बेसिकली अक्टूबर 2020 में इंडिया के जो हिमाचल प्रदेश स्टेट है वहाँ पे किया गया था हींग की कल्टीवेशन के लिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली नासा का जो एक मिशन है ओसिरिस रेक्स, जो सक्सेसफुल मिशन है जो कि अभी रिसेंटली एक एस्टेरॉइड जो है उसके सरफेस को टच किया है, उसके साथ साथ वहाँ से जो भी डस्ट वगैरह के या फिर फीबल्स वगैरह के जो भी सैंपल्स होंगे बेसिकली उन सबको अर्थ पे लेके आएगा। तो यहाँ पे किस एस्टेरॉइड के सरफेस की बात की जा रही है, तो ये बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। तो ये बेसिकली October 2020 की बात है, तब जाके नासा का एक जो ओसिरिस रेक्स का स्पेसक्राफ्ट है उसके द्वारा जो बेन्नू एस्टेरॉयड है उसके सरफेस को टच किया गया था और 2023 तक ये अर्थ पे आएगा ये सारे सैंपल्स को लेके। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, ठीक है। बेन्नू एस्टेरॉयड को टच किया गया और वहीं के जो डस्ट और फीबल्स के सैंपल्स हैं उन सबको कलेक्ट करके 2023 में ये अर्थ पे लेके आएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में basically international day of persons with disability के बारे में पूछा गया कि ये जो डे है कब ऑब्जर्व किया जाता है। एनुअली बेसिस पे हर साल ये जो डे है थर्ड December को ऑब्जर्व किया जाता है और हाल ही में 2020 में थर्ड December 2020 को ये डे ऑब्जर्व किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, सॉरी सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है किस कंट्री के द्वारा अभी रिसेंटली ये प्लेज किया गया, ये संकल्प लिया गया है कि उसका जो भी पब्लिक सेक्टर का कार, पब्लिक सेक्टर से जो भी कार्बन्स निकलते हैं उन सबको न्यूट्रल कर दिया जाएगा 2025 तक। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या है, जो न्यूजीलैंड है वहाँ पे क्लाइमेट इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी सेकेंड December 2020 को, और तभी जाके उन वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा ये बोला गया कि जो भी उसका पब्लिक सेक्टर है उसको 2025 तक कार्बन न्यूट्रल बनाया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली एक स्टैचू जिसका नाम है माँ अन्नपूर्णा स्टैचू, जिसको कि 100 साल से भी पहले की बात है जब इंडिया से उसको चुरा लिया गया था, और अभी रिसेंटली ये अनाउंसमेंट हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है ऑनरेबल नरेंद्र मोदी उनके द्वारा की गई कि उसका जो ओरिजिनल होम है जो कि वाराणसी यानी कि उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पे वापस से उस स्टैचू को लाया जा रहा है। तो वहाँ पे किस कंट्री से उस स्टैचू को लाया जा रहा है ये यहाँ पे पूछा गया है। तो वो बेसिकली कनाडा से लाया जा रहा है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली एसोकैम यानी कि जिसकी फुल फॉर्म है associated chambers of commerce and industry of India, ठीक है, इसके नए प्रेसिडेंट के रूप में अभी किन को अपॉइंट किया गया। तो अभी हाल ही में ट्वेंटी फर्स्ट December 2020 को जो विनीत अग्रवाल हैं, जो कि अभी रिसेंटली मैनेजिंग डायरेक्टर हैं जो टीसीआई है यानी कि ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो है उसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं अभी तो, और उनको ही जो associated chambers of commerce and industry of India है उसके नए प्रेसिडेंट के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया रामसर साइट्स के बारे में कि अभी टोटल इंडिया में कितनी रामसर साइट्स सिचुएटेड हैं, कितनी रामसर साइट्स लोकेटेड हैं। तो अभी टोटल वैसे तो 41 थी, बट अभी रिसेंटली December मंथ में ही लद्दाख का जो वेटलैंड एक कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि उस वेटलैंड कॉम्प्लेक्स का एग्जैक्टली नाम क्या है, उसको अभी रिसेंटली December मंथ में ऐड किया गया था, जिसके बाद टोटल इंडिया में जो रामसर साइट्स हैं उनका नंबर 41 से बढ़कर 42 हो गया था। तो अब यहाँ पे कुछ इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ए।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे एक अवार्ड के बारे में पूछा गया है जो हाल ही में दिसंबर मंथ में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ऑनरेबल नरेंद्र मोदी, उनको दिया गया है। तो इस जिसका नाम है बेसिकली लीजन ऑफ मेरिट जो अवार्ड है, ये किसी एक कंट्री के प्रेसिडेंट के द्वारा हमारे प्राइम मिनिस्टर को दिया गया। तो यहाँ पे किस कंट्री के प्रेसिडेंट के द्वारा ये अवार्ड दिया गया है ये पूछा गया है। तो यूएसए के जो प्रेसिडेंट है मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, उनके द्वारा बेसिकली ये अवार्ड हमारे प्राइम मिनिस्टर को दिया गया है, क्योंकि यूएस और इंडिया के जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप थी उसको एलिवेट करने को, उसको अच्छा करने के लिए, उसकी लीडरशिप के लिए बेसिकली जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है उनको ये अवार्ड यूएस के प्रेसिडेंट के द्वारा दिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें पूछा गया है नेशनल मैथमेटिक्स डे के बारे में कि हर साल जो नेशनल मैथमेटिक्स डे है उसको कब ऑब्जर्व किया जाता है। तो हर साल ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को जो नेशनल मैथमेटिक्स डे है उसको ऑब्जर्व किया जाता है। इस दिन बेसिकली जो इंडिया के मैथमेटिकल जीनियस है जिनका नाम है एस रामानुजन या श्रीनिवास रामानुजन जो हैं, उनकी बर्थ एनिवर्सरी को कॉमेमोरेट करने के लिए जो नेशनल मैथमेटिक्स डे है उसको ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे जो पीएम स्वनिधि स्कीम जो है उसमें उसके बारे में यहाँ पे ये पूछा गया है कि किस स्टेट के द्वारा जो पीएम स्वनिधि स्कीम है उसके अंदर फर्स्ट पोजीशन हासिल की गई है। तो फर्स्ट पोजीशन जो पीएम स्वनिधि स्कीम है उसके अंदर हासिल सिक्योर की गई है वो की गई यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश के द्वारा, जो कि बेसिकली पीएम जो स्वनिधि स्कीम है ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की काफ़ी एम्बिशियस स्कीम है। इसमें जो भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, मतलब कि अर्बन एरिया में, रूरल एरिया में या प्री अर्बन एरियाज में, उन सबको बेनिफिट करने के लिए इस स्कीम को चलाया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया किस स्टेट के द्वारा हाल ही में ये बोला गया है कि जो वर्ल्ड का बिगेस्ट जिंक स्मेल्टर प्रोजेक्ट है उसको उस स्टेट में सेटअप किया जाएगा। तो हाल ही में जो गुजरात गवर्नमेंट है उसके द्वारा ये डिसाइड किया गया कि जो वर्ल्ड का बिगेस्ट जिंक स्मेल्टर का प्रोजेक्ट होगा उसको गुजरात का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है तापी डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे जो दोसावाड़ा जगह है वहाँ पे इसको सेटअप किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ऑनरेबल नरेंद्र मोदी, उनको अभी रिसेंटली इनवाइट किया गया है एक कंट्री के द्वारा, एक कंट्री जिसका कि 2021 में जो 50वां इंडिपेंडेंस डे होगा उसको सेलिब्रेट करने के लिए तो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनको इनवाइट किया गया। तो यहाँ पे किस कंट्री के द्वारा ये इनविटेशन भेजा गया है? तो ये बेसिकली भेजा गया है बांग्लादेश के द्वारा। बांग्लादेश जिसका कि 50 ईयर्स की जो एनिवर्सरी होगी इंडिपेंडेंस की वो 26 मार्च को होगी, 26 मार्च 2021 को। उसके लिए हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है उनको इनवाइट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है जो दिनेश कुमार खरा हैं उनको अभी किस बैंक के चेयरमैन के रूप में अपॉइंट किया गया। तो ये बेसिकली October के स्टार्टिंग में 7 October 2020 को ये अनाउंसमेंट की गई कि जो दिनेश कुमार खैरा हैं उनको एसबीआई के जो नए चेयरमैन हैं उनके रूप में अपॉइंट किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूछा गया है नोबेल पीस प्राइज़ के बारे में, जो 2020 की जो नोबेल पीस प्राइज़ है वो किसको दिया गया, तो वो बेसिकली दिया गया था W E sorry W F P यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है उसको बेसिकली 2020 का जो नोबेल पीस प्राइज़ है जो है वो दिया गया था। उसके जो भी एफर्ट्स थे हंगर को कॉम्बैट करने के, हंगर को कम करने के लिए जो भी उसके द्वारा एफर्ट्स किए गए थे उन सबको ध्यान में रखते हुए जो 2020 का नोबेल पीस प्राइज़ है वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे इंडिया का एक प्रीमियम कॉटन का ब्रांड के बारे में पूछा गया है जिसको हाल ही में इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया था। अभी इंडिया की जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल है स्मृति ईरानी, उनके द्वारा इंडिया की जो फर्स्ट एवर इंडिया का जो प्रीमियम कॉटन है उसकी ब्रांड और लोगो को 7 October यानी कि जिस दिन वर्ल्ड कॉटन डे सेलिब्रेट किया जाता है उस ओकेजन पे ही इसको लॉन्च किया गया था एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू, जिसका नाम रखा गया था कस्तूरी कॉटन। ठीक है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है कि केमिस्ट्री के बारे में। ठीक है, केमिस्ट्री के जो 2020 के Nobel peace prize sorry Nobel prize जो दिए गए वो किन को अवार्ड किए गए हैं। तो केमिस्ट्री के फील्ड में जो नोबेल प्राइज़ दिया गया वो दो लोगों को दिया गया था, एक तो एमेनुअल चार्पियर और दूसरा जेनिफर ए डॉडना। इन दोनों को केमिस्ट्री के फील्ड में जो ये नोबेल प्राइज़ है ये 2020 के लिए दिया गया था। जो बेसिकली जीनोम एडिटिंग जो होती है या फिर जीन एडिटिंग जिसको हम बोल सकते हैं उसके लिए इनको ये 2020 का नोबेल प्राइज़ दिया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर है उसके बारे में पूछा गया है कि हाल ही में जो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में फोर्थ डिप्टी गवर्नर के रूप में किन को अपॉइंट किया गया है। तो बेसिकली एम राजेश्वर राव जो हैं उनको आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो फोर्थ डिप्टी गवर्नर है उसके रूप में अपॉइंट किया गया। ये जो पोस्ट थी एनएस विश्वनाथन के टाइम से ही, उसके बाद के पीरियड से ही ये पोस्ट खाली थी और अभी रिसेंटली इस पोस्ट पे एम राजेश्वर राव को अपॉइंट किया गया। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है जब इंडिया का रिपब्लिक डे जो होगा 2021 में 26 जनवरी 2021 को, उस रिपब्लिक डे में जो चीफ गेस्ट होंगे वो कौन होंगे या फिर किन कौन वहाँ पे चीफ गेस्ट आएंगे। तो वहाँ पे बेसिकली यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर बोरिस जॉनसन, वो इसमें चीफ गेस्ट के रूप में आएंगे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया कि एक स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में एक रूरल हाउसिंग प्रोजेक्ट के तहत एक योजना लॉन्च की गई है जिसका नाम है महा आवास योजना। तो ये किसके द्वारा लॉन्च की गई? तो अभी रिसेंटली जो महाराष्ट्र के करंट चीफ मिनिस्टर हैं उद्धव ठाकरे, उनके द्वारा नवंबर मंथ में 20 नवंबर 2020 को महा आवास योजना को लॉन्च किया गया था, जिस प्रोजेक्ट के अंदर जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उसका मेन मोटिव है कि 8.82 लाख, मतलब कि अराउंड 9 लाख जो रूरल हाउसेज हैं उन सबको 100 डेज़ के पीरियड के बीच में बिल्ड किया जाए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे एशिया की जो first solar power textile mill है उसके बारे में पूछा गया है कि उसको किस स्टेट में सेटअप किया जाएगा। तो एशिया की जो first solar power textile mill होगी उसको बेसिकली महाराष्ट्र जो है वहाँ पे एक परभणी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे सेटअप इसको किया जाएगा, जो कि सोलर पावर इनेबल्ड होगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो किस कंट्री के द्वारा हाल ही में जो वर्ल्ड की फर्स्ट सिक्स जी एक्सपेरिमेंटल सिक्स जनरेशन की जो एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट है उसको लॉन्च किया गया है, तो किस कंट्री के द्वारा ये स्टेप ली गई? तो अभी नवंबर मंथ के स्टार्टिंग में सिक्स नवंबर 2020 को जो चाइना है उसके द्वारा वर्ल्ड की जो फर्स्ट सिक्स जी की एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट है उसको सक्सेसफुली लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि जो बिहार के डिप्टी चीफ मिनिस्टर के रूप में फर्स्ट वुमन कौन है जिनके द्वारा ओथ ली गई है, शपथ ली गई है अभी रिसेंटली। तो ये भी नवंबर मंथ में, मिड नवंबर में ये हुआ था, जब बेसिकली रेणु देवी जो हैं उनके द्वारा जो women deputy chief minister of Bihar के रूप में शपथ वहाँ पे ली गई है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट लीग जो है उसके बारे में, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जिसको कि आईसीसी भी हम बोलते हैं उसके बारे में है। वहाँ पे बेसिकली यही पूछा गया है कि जो इंटरनेशनल क्रिकेट होती है उसमें प्लेयर्स को खेलने के लिए मिनिमम कितनी एज की लिमिट रखी गई है अभी जो नई आईसीसी की पॉलिसी आई है उसके अकॉर्डिंग। तो अभी रिसेंटली जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल बोर्ड है उसके द्वारा मिनिमम एज लिमिट रखी गई है 15 इयर्स किसी भी प्लेयर को इंटरनेशनल क्रिकेट में प्ले करने के लिए। ये नई पॉलिसी जो है बेसिकली 19 नवंबर 2020 को अनाउंस की गई थी। यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया किस कंट्री के द्वारा रिसेंटली अभी जो नागोर्नो काराबख का रीजन है उसको no fly zone region declare किया गया है। तो आर्मीनिया और अजरबैजान जो दो कंट्रीज़ हैं उन दोनों में इस एरिया को जिसका नाम है नागोर्नो काराबख, इस रीजन को लेके काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट चल रहा था और अभी रिसेंटली जो आर्मीनिया है उसके द्वारा ये डिक्लेयर किया गया जो नागोर्नो काराबख का जो रीजन है उसमें बस मिलिट्री एयरक्राफ्ट को एक्सेप्शन रख के बाकी जो भी एयरक्राफ्ट वगैरह हैं उन सबको नो फ्लाई जोन में यहाँ पे कंसिडर किया गया है, डिक्लेयर वहाँ पे उस आर्मीनिया के द्वारा किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अभी रिसेंटली ये अनाउंस किया गया जो भी ई व्हीकल्स होंगे उन पे जो 100 परसेंट जो टैक्स लगता है उसको 100 परसेंट एग्जेम्प्ट किया गया है, 100 परसेंट की वहाँ पे टैक्स पे छूट दी गई है। तो ये किस गवर्नमेंट के द्वारा इसको पास किया गया? तो अभी रिसेंटली जो तमिलनाडु की गवर्नमेंट है उसके द्वारा ये ऑर्डर पास किया गया है जिसमें कि 100 परसेंट का एक्सेम्पशन दिया जाएगा जो भी मोटर व्हीकल्स होंगे, जो बेसिकली बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स होंगे। ई व्हीकल्स का मतलब यहाँ पे यही हो गया कि बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स के बारे में बात यहाँ पे की जा रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बेसिकली। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया के द्वारा अभी रिसेंटली एक स्पीसीज है, ठीक है, एक मतलब कि प्रजाति है जिसके कंजर्वेशन के लिए फाइव ईयर का प्लान जारी किया गया है, ड्रॉ किया गया है। तो यहाँ पे किस स्पीसीज के बारे में बात की जा रही है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट या यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा अभी रिसेंटली एक फाइव ईयर का एक्शन प्लान बनाया गया है जो भी वल्चर्स होते हैं उनको कंजर्व करने के लिए, या फिर गिद्ध जिनको हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो वर्ल्ड टॉयलेट डे है वो कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो हर साल नाइनटीन्थ नवंबर, 19 नवंबर को जो वर्ल्ड टॉयलेट डे या विश्व शौचालय दिवस जो है उसको ऑब्जर्व किया जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूछा गया कि किस कंट्री के द्वारा अभी रिसेंटली एक ट्रांजिशनल गवर्नमेंट के द्वारा, जो किसी कंट्री की जो गवर्नमेंट है ट्रांजिशनल गवर्नमेंट जो है उसके द्वारा एक एग्रीमेंट साइन किया गया है, जिस एग्रीमेंट का नाम है जुबा पीस अग्रीमेंट। ये वहाँ के उसी कंट्री का जो रेबल ग्रुप है उनके साथ में साइन किया गया। तो यहाँ पे किस कंट्री के बारे में बात की जा रही है? तो थर्ड October 2020 को जो सूडान की ट्रांजिशनल गवर्नमेंट है उसके द्वारा एक पीस डील साइन की गई थी जिसका नाम था जुबा पीस अग्रीमेंट। जो वहाँ के रेबल ग्रुप से कई सारे उन सब के साथ में मिलके इस डील को साइन किया गया। तो एक साल के बाद में इस डील पे काफ़ी टॉक्स हुई, उसके बाद में एक साल लग गया था, फिर जाके इस डील को साइन किया गया। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे एक अवार्ड के बारे में पूछा गया, एक ऑनर बोल सकते हैं हम इसको। ये है कि social entrepreneur of the year 2020 का जो नाम है वो किन को दिया गया है। तो ये बेसिकली जो अशरफ पटेल है उनको ये अवार्ड दिया गया है social entrepreneur of the year 2020, जिसको कि अभी हमारे जो union minister of women and child development हैं स्मृति ईरानी, उनके द्वारा नवंबर 2020 में ये वर्चुअल सेरेमनी के थ्रू ये अवार्ड उनको प्रेजेंट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें कि एच डी आई इंडेक्स यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है उसके बारे में पूछा गया, जिसको हाल ही में 2020 के लिए रिलीज किया गया था। इसमें इंडिया की जो रैंकिंग है किस पोजीशन पे रही है। तो ये जो इंडेक्स है जिसमें टोटल 189 मतलब कि एक सौ नवासी कंट्रीज़ को रैंक किया जाता है, इसमें 2020 में इंडिया की जो रैंकिंग थी वन थर्टी फर्स्ट, एक सौ इकतीसवें नंबर पे रही थी। इस इंडेक्स में बेसिकली होता क्या है कि किसी भी कंट्री का जैसे हेल्थ हो गया या फिर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा है, वहाँ की एजुकेशन क्या, क्या है, इन फैक्टर्स के बेसिस पे ही किसी भी कंट्री की रैंकिंग की जाती है। अगर टॉप कंट्रीज़ की हम बात करें जैसे नॉर्वे फर्स्ट रैंक पे थी, उसके बाद सेकंड नंबर पे आयरलैंड, थर्ड नंबर पे स्विट्जरलैंड, फोर्थ पे हांगकांग एंड फिफ्थ नंबर पे जर्मनी, सॉरी फिफ्थ नंबर पे आइसलैंड एंड सिक्स नंबर पे जर्मनी थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली जी सेवन समिट के बारे में पूछा गया है कि 2021 की जो जी समिट होगी वो किस कंट्री के द्वारा उसको होस्ट किया जाएगा या किस कंट्री में वो जी समिट होगी। तो ये बेसिकली अभी हुआ क्या है कि जो यूनाइटेड किंगडम के <clears throat> प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर बोरिस जॉनसन, उनके द्वारा यहाँ पे एक इनविटेशन भेजा गया था जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर है हमारे ऑनरेबल नरेंद्र मोदी, उनके लिए कि उनके द्वारा इस समिट को अटेंड किया जाना चाहिए, जिसको कि हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा एक्सेप्ट किया गया था। तो ये जो 2020 की जो समिट होगी जी सेवन की, जो बेसिकली यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम में होगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेसिकली 2030 के जो एशियन गेम्स हैं उनकी होस्टिंग के बारे में पूछा गया है कि जो 2030 के एशियन गेम्स हैं उनको किस सिटी में होस्ट किया जाएगा। तो जो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया है उसके द्वारा 16 दिसंबर 2020 को ये अनाउंसमेंट की गई थी कि जो कतर है, कतर की जो कैपिटल है जिसका नाम है दोहा, वहाँ पे 2030 के जो एशियन गेम्स हैं उन सबको होस्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें जिसमें बेसिकली पूछा गया जो आयुर्वेद डे है वो कब ऑब्जर्व किया जाता है, 2020 का बेसिकली कब ऑब्जर्व किया गया है। वैसे तो फिफ्थ 2020 में जो आयुर्वेद डे ऑब्जर्व किया गया वो फिफ्थ आयुर्वेद डे था जिसको ऑब्जर्व किया गया था, जो बेसिकली 30 नवंबर 2020 को किया गया था, जिस दिन धनतेरस थी। ठीक है, आयुष मिनिस्ट्री जो है उसके द्वारा इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है जिसका नाम है आयुर्वेद डे, और 2016 से इस डे को स्टार्ट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा भी रिसेंटली अनाउंसमेंट की गई है कि जो global centre on traditional medicine है इसको इंडिया में सेटअप किया जाएगा। तो यहाँ पे किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई? तो 13 नवंबर 2020 को जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है उनके द्वारा इस अनाउंसमेंट को पब्लिक किया गया था। जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या डब्ल्यू एच ओ जो है उसके द्वारा जो डब्ल्यू एच ओ का global centre on traditional medicine है उसको इंडिया में सेटअप किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि 9 October 2020 को जो डीआरडीओ है उसके द्वारा एक एंटी रेडिएशन मिसाइल को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया था। यहाँ पे किस एंटी रेडिएशन मिसाइल की बात की जा रही है? तो डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation जो है उसके द्वारा इस मिसाइल को, जिसका नाम रुद्र एम है, जो कि एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है, इसको 9 October 2020 को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया। ये एक इंडिजिनियसली डेवलप्ड और डिजाइंड मिसाइल है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया जो है वो बेसिकली कई सारी जो मैरीटाइम सर्विलेंस की सैटेलाइट्स हैं उन सब का एक कॉन्स्टलेशन, ठीक है, एक समूह के रूप में उन सब सैटेलाइट्स को किस कंट्री के साथ में लॉन्च करेगा। तो इसरो जो कि जिसकी फुल फॉर्म है Indian space research and organisation, वो बेसिकली फ्रेंच की जो स्पेस एजेंसी है जिसकी जिसका नाम है सी एन ई एस, ठीक है, उसके साथ में मिलकर जॉइंटली जो मैरीटाइम सर्विलेंस की सैटेलाइट है उनका जो कॉन्स्टिलेशन है उसको लॉन्च इन दोनों के द्वारा इंडियन ओशियन के रीजन में किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, फ्रेंच या फ्रांस की जो स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है सी एन ई एस, उसके साथ में मिलके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया कि इंडिया की जो इसरो है उसका एक मिशन है वीनस मिशन, ठीक है, वीनस मिशन के लिए किस कंट्री के साथ में इसरो ने पार्टनरशिप की है? तो ये भी बेसिकली फ्रांस के साथ में ही पार्टनरशिप इसमें की गई है और ये जो वीनस मिशन है इसको 2025, 2025 में लॉन्च किया जाएगा। अभी एक्सपेक्टेड डेट या एक्सपेक्टेड ईयर जो है 2025 है इस मिशन के लिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है, ये जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें से कौन सा टनल जो है जो कि वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या था कि October 2020 में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनके द्वारा अटल टनल जो कि वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है उसको रोहतांग में इनोग्रेट किया गया था। ये बेसिकली 9.02 किलोमीटर लंबा टनल है जो, जो कि 3000 मीटर के एल्टीट्यूड पे इसको बनाया गया है। ये बेसिकली जैसे हिमाचल प्रदेश के जो मनाली है उसको जो लाहौल स्पीति वैली है उसके साथ में कनेक्ट करने के लिए इस टनल को बनाया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, अटल टनल।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस टेलीकॉम जायंट के द्वारा एक बीस हज़ार करोड़ रुपए का जो आर्बिट्रेशन केस था इंडियन गवर्नमेंट के अगेंस्ट में वो जीता गया है। तो ये बेसिकली यहाँ पे वोडाफोन ग्रुप पीएलसी जो है उसके द्वारा जीता गया था। ये अक्टूबर की बात है, बट अभी रिसेंटली दिसंबर मंथ में भी एक और आर्बिट्रेशन का केस था इंडियन गवर्नमेंट के साथ में, जो कि केन एनर्जी का था, ठीक है, उसमें भी इंडियन गवर्नमेंट की हार ही हुई है। वहाँ पे 8000 करोड़ रुपीस का जो हर्जाना है इंडियन गवर्नमेंट को केन एनर्जी को देने के बारे में जो पीसी है, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, उसके द्वारा बोला गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे जो W H O foundation, world health organisation जो फाउंडेशन है, उसके फर्स्ट सीईओ के रूप में किन को अपॉइंट किया गया है या फिर कौन उसके फर्स्ट सीईओ के रूप में अपॉइंट किए जाएंगे। बेसिकली एक इंडियन ओरिजिन के ग्लोबल हेल्थ एक्सपर्ट है जिनका नाम है अनिल सोनी, उनको इस पोस्ट के लिए अपॉइंट किया जाएगा, जिनकी जो ऑफिस है वो उनके द्वारा बेसिकली फर्स्ट जनवरी से संभाली जाएगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया इंडिया और पाकिस्तान के बीच की एक टेरिटरी है, जिस टेरिटरी में पाकिस्तान के द्वारा अनाउंसमेंट की गई कि वहाँ पे इलेक्शंस वगैरह कराए जाएंगे, उसके साथ साथ उस टेरिटरी को फिफ्थ प्रोविंस भी बनाया जाएगा पाकिस्तान का, और जिसके रिगार्डिंग इंडिया में काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हुई थी। तो यहाँ पे किस टेरिटरी के बारे में बात की जा रही थी, यहाँ पे जिस टेरिटरी के बारे में बात की जा रही है उसका नाम है गिलगिट बाल्टिस्तान। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस कंट्री की जो लीडिंग यूनिवर्सिटी है उसके साथ में मिलके एक वाटर सेंटर बनाया जाएगा। मतलब कि एक तो किसी कंट्री की लीडिंग यूनिवर्सिटी है और दूसरी है आईआईटी गुवाहाटी, इन दोनों के द्वारा मिलके एक वाटर सेंटर जॉइंटली बनाया जाएगा। तो यहाँ पे किस कंट्री के बारे में बात की जा रही है, तो यहाँ पे बेसिकली ये नवंबर मंथ के स्टार्टिंग में एक इनॉग्रेट वर्चुअल इनॉग्रेशन किया गया था ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का वाटर सेंटर का। यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी है वो बेसिकली जिसका नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न सिडनी, ठीक है, वो यूनिवर्सिटी और आईआईटी गुवाहाटी जो है इन दोनों के द्वारा मिलकर इस वाटर सेंटर को लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक फूड कोलिजन लॉन्च किया गया है। तो ये बेसिकली जो कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस के पेंडेमिक के जो भी इम्पैक्ट थे उन सबको एड्रेस करते हुए जो एफ ए ओ है यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जो कि यूनाइटेड नेशंस की एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके द्वारा फॉर्मली ये जो फूड कोलिशन था इसको लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया कि जो यूएसए है उसके द्वारा इसकी एक लिस्ट है स्टेट स्पॉन्सर्स ऑफ टेररिज्म की लिस्ट, उसमें से एक कंट्री को रिसेंटली हटाया गया था। तो उस स्टेप को यूएसए की जो ये स्टेप थी इसको इंडिया के द्वारा welcome किया गया था। बट यहाँ पे किस कंट्री को यूएसए के द्वारा हटाया गया था उसके बारे में पूछा गया। तो अभी रिसेंटली जो यूएसए का जो डिपार्टमेंट है उसके जो लिस्ट है जिसका नाम है state sponsors of terrorism list, उससे बेसिकली सूडान को हटाया गया था। जो ये स्टेप यूएसए के द्वारा ली गई थी इसको इंडिया के द्वारा काफ़ी welcome किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि जो मालाबार एक्सरसाइज है, ठीक है, वहाँ पे एक कंट्री को इस एक्सरसाइज में इनवाइट किया गया था जिससे कि इंडिया, यूएस और जापान जो हैं इन तीनों को वो ज्वाइन कर सके। तो यहाँ पे बेसिकली जो क्वाड नेशंस है जो कि चार कंट्रीज हैं, इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, और तो थर्ड नवंबर 2020 को जो ऑस्ट्रेलिया है उसको भी इनवाइट किया गया था मालाबार एक्सरसाइज को ज्वाइन करने के लिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में basically world tsunami awareness day के बारे में पूछा गया कि इसको कब ऑब्जर्व किया जाता है। तो हर साल फाइव नवंबर, फिफ्थ नवंबर को जो वर्ल्ड सुनामी डे है इसको ऑब्जर्व किया जाता है, जो कि 2020 में भी फिफ्थ नवंबर को इसको ऑब्जर्व किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस कंट्री के द्वारा जो भी टारगेट्स रखे गए, किस कंट्री ने बेसिकली 2050 तक, 2050 तक जो जीरो कार्बन एमिशन है उसको अचीव करने का टारगेट रखा है। तो अभी जापान के जो नए प्राइम मिनिस्टर बने थे योशिदे सुगा, उनके द्वारा ये रिसेंटली अनाउंसमेंट की गई कि जो जापान है वो 2050 तक जीरो कार्बन एमिशन अचीव कर लेगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली सीसीपीआई इंडेक्स यानी कि क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में पूछा गया है, जिसको 2021 के लिए जो जर्मनी की एक एनवायरमेंटल एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है जर्मन वॉच, उसके द्वारा रिलीज किया गया था। उसमें इंडिया की रैंकिंग जो है किस पोजीशन पे रही है। तो 2021 के लिए इस इंडेक्स में इंडिया की जो रैंकिंग थी वो टेंथ पोजीशन पे रही थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया किस स्टेट के द्वारा उसका जो फर्स्ट इको ब्रिज है उसको बनाया गया। छोटे छोटे जो एनिमल्स होते हैं जैसे स्नेक, स्क्वायरल वगैरह, लिजर्ड्स वगैरह जो हैं, उन सबको एक्सीडेंट से बचाने के लिए इस इको ब्रिज को बनाया गया है, जो कि एक फर्स्ट है इस टाइप का कोई भी ब्रिज है। ये बेसिकली उत्तराखंड की जो रामनगर फॉरेस्ट डिवीज़न है उसके द्वारा इस ब्रिज को बनाया गया है, जो कि 90 फीट लंबा और 5 फीट चौड़ा ब्रिज है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, उत्तराखंड।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेसिकली फार्मूला टू की रेस के बारे में पूछा गया है कि अभी रिसेंटली जो फार्मूला टी टू की जो रेस हुई थी, जो बेसिकली बहरीन में हुई थी सिक्स दिसंबर 2020 को, वहाँ पे एक इंडियन के द्वारा इस रेस को जीता गया। तो कौन से इंडियन है जिनके द्वारा इस रेस को जीता गया है, जो कि फर्स्ट इंडियन बने हैं इस रेस को जीतने वाले, वो हैं जेहन दारूवाला। उनके द्वारा जो सिक्स दिसंबर 2020 को ये फार्मूला टू की जो रेस हुई थी इसको जीता गया। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया कि जो ओला है, जो कि बेसिकली इंडिया की एक राइड शेयरिंग कंपनी है, उसके द्वारा एक जो फर्स्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर की फैक्ट्री है उसको सेटअप किया जाएगा। तो उसको किस स्टेट में सेटअप किया जाएगा? तो अभी 14 दिसंबर 2020 को जो ओला है उसके द्वारा और तमिलनाडु की जो स्टेट गवर्नमेंट है उन दोनों के द्वारा बेसिकली एक एग्रीमेंट साइन किया गया था, जिससे कि जो तमिलनाडु है वहाँ पे जो फर्स्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर की फैक्ट्री है जिसकी टोटल वर्थ जो है 2400 करोड़ रुपीस के आसपास होगी, उसको इस्टेब्लिश किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे बेसिकली ये पूछा गया जो यूनाइटेड स्टेट्स है, मतलब कि यूएसए जो है उसके द्वारा एक कंट्री पे सैंक्शंस लगाए गए हैं। अभी हुआ क्या कि उस कंट्री के द्वारा जो एस फोर हंड्रेड की सरफेस टू एयर मिसाइल है उसको रसिया से परचेज किया जा रहा था, तो उस परचेज पे ही यूएसए उसके द्वारा उस कंट्री पे सैंक्शंस लगाए गए हैं। तो यहाँ पे किस कंट्री के बारे में बात की जा रही है? 14 दिसंबर 2020 को जो यूएसए उसके द्वारा टर्की पे ये जो सैंक्शंस हैं इनको इम्पोज किया गया था। टर्की के द्वारा एस फोर हंड्रेड की जो सरफेस टू एयर मिसाइल है उसको रसिया से खरीदा जा रहा था। तो इस बेसिस पे ही यूएसए के द्वारा ये सैंक्शंस यहाँ पे लगाए गए थे टर्की पे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली माउंट एवरेस्ट के बारे में पूछा गया है कि अभी रिसेंटली हुआ कि चाइना और नेपाल के द्वारा जॉइंटली माउंट माउंट एवरेस्ट की जो नई हाइट है उसको वापस से कैलकुलेट किया गया था और नई हाइट यहाँ पे बताई गई थी। पहले इसकी हाइट जो कि 8848 मीटर थी, अब इसकी नई हाइट जो इसमें कि 0.86 मीटर का जो इंक्रीमेंट हुआ है, तो इसकी जो नई हाइट है वो है 8848.86 मीटर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली जो रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज 2020 है उसके बारे में पूछा गया है कि जो रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज 2020 है वो किसको दिया गया। तो एक इंडियन जर्नलिस्ट और ऑथर हैं जिनका नाम है राज कमल झा, उनको 2020 का जो रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज है वो दिया गया उनके एक नॉवल के लिए, जिस नॉवल का नाम है the city and the sea. यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेसिकली डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम के बारे में पूछा गया है, जो 2021 में जो इसकी मीटिंग होगी वो उसको किस कंट्री के द्वारा होस्ट किया जाएगा या फिर कहाँ पे वो मीटिंग होगी। तो ये जो स्विट्जरलैंड है, ठीक है, वहाँ पे ये मीटिंग होने वाली थी, ठीक है, बट यहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन है, कोरोना वायरस के कंसर्न्स को लेके इस मीटिंग को सिंगापुर में किया जाएगा, जो कि 13 से 16 मई 2021 के पीरियड के बीच में ये मीटिंग होगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट MCQs last 3 month यानी कि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर से जो भी इंपॉर्टेंट current affairs थे उन सब के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जिनको हमने एक्सप्लेनेशन के साथ में सॉल्व करने की कोशिश की। और अगर आपको इसका pdf चाहिए तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, आप लोग वहां से जाके इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। So hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.